हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। बच्चे कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। बच्चे जैसे कि आप सभी को पता है, static gk का हम कंप्लीट निचोड़ देख रहे हैं, ठीक है। ये सीरीज चला रहे हैं हम और इस सीरीज में हमने static gk की दो वीडियो पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। एक वीडियो में बच्चे हम पांच टॉपिक कंप्लीट करते हैं, आज भी हम पांच टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। मैंने आपसे कहा था आपकी पंद्रह क्लास में बच्चे जीएस बहुत अच्छे से कंप्लीट करा दूंगा, जिसमें आपकी एक ही वीडियो हम हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं, एक वीडियो में बच्चे हम पॉलिटी कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट जो क्लास होने वाली है बच्चे, उस एक ही वीडियो में ज्योग्राफी कंप्लीट करेंगे, फिर एक वीडियो बच्चे मैं लेकर आऊँगा इकोनॉमिक्स की। ये चार क्लास में बच्चे आपकी क्या कंप्लीट हो जाएगी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स, ठीक है। और जो क्लासें बचेंगी उसमें हम static gk को अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं और एक मैराथन लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपको करंट अफेयर्स कराने वाला हूं। ये हमारा जीएस कंप्लीट हो जाएगा बच्चे, और इसकी मैं केवल एक प्लेलिस्ट बना रहा हूं, इस प्लेलिस्ट से ज़्यादा और आपको कुछ पढ़ना नहीं है, ठीक है बच्चे। तो चलते हैं आज के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर मुझसे बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। तो चलते हैं आज का टॉपिक देख लेते हैं। पहला टॉपिक है भारत के pramukh parytan sthal, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कन्हेरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं, तो आप कहेंगे मुंबई में। निर्माणकर्ता, निर्माण किसके द्वारा, बौद्धों द्वारा इसका निर्माण किया गया बच्चे। एलिफेंटा की गुफाएं बार बार पूछा जाता है कहाँ है, मुंबई में, राष्ट्रीय कोर्ट द्वारा। अजंता की गुफाएं बार बार पूछा जाता है औरंगाबाद महाराष्ट्र में। एलोरा की गुफाएं बार बार पूछा जाता है औरंगाबाद महाराष्ट्र में। कंदरिया महादेव खजुराहो मध्य प्रदेश में। गोलकुंडा का किला कहाँ है, हैदराबाद में, आंध्र प्रदेश। विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान। कुतुब मीनार दिल्ली। निर्माणकर्ता आप देख सकते हैं इधर बच्चे क्या दिया हुआ है, निर्माणकर्ता दिए हुए हैं। ढाई दिन का झोंपड़ा अजमेर, हौज खास दिल्ली, तुगलकाबाद दिल्ली, बूंदी का किला बूंदी राजस्थान, हिलती मीनारें अहमदाबाद, दरगाह अजमेर शरीफ अजमेर, जयसमंद उदयपुर, जूनागढ़ का किला बीकानेर, जंतर मंतर बच्चे जयपुर, भरतपुर का किला भरतपुर राजस्थान, हवा महल जयपुर, आराम बाग आगरा उत्तर प्रदेश, लाल किला दिल्ली, हुमायूं का मकबरा दिल्ली, शालीमार बाग श्रीनगर, सेंट जॉर्ज किला चेन्नई, शेर शाह का मकबरा सासाराम, डच महल केरल, फतेहपुर सीकरी आगरा, आगरा फोर्ट आगरा, पुराना किला दिल्ली। यही बताने वाला हूँ बच्चे जो आपको याद होने चाहिए, इंपॉर्टेंट बताऊंगा अभी, इस पहले आपको सब बता देता हूँ, उसके बाद हम इंपॉर्टेंट देखेंगे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जहांगीर महल, अकबर का मकबरा वेरी इंपॉर्टेंट है, सिकंदरा अभी चर्चा करेंगे। अकबर का किला इलाहाबाद, ताजमहल आगरा, निशांत बाग जम्मू कश्मीर, चीनी का रोजा आगरा, शीश महल आगरा, खास महल आगरा, दीवाने खास आगरा, हाई कोर्ट मुंबई, बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ, लाल बाग बेंगलोर, गोलघर पटना, पादरी की हवेली पटना, विलियम फोर्ट कोलकाता, बीबी का मकबरा औरंगाबाद, सफदरजंग का मकबरा दिल्ली, जंतर मंतर दिल्ली, विवेकानंद रॉक तमिलनाडु, बेलूर मठ कोलकाता, आनंद भवन इलाहाबाद, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल, Sabarmati Ashram Ahmedabad, Gateway of India Mumbai, Jim Corbett park Nainital, Rashtrapati Bhavan Delhi, Char Minar Hyderabad, Kanchipuram का मंदिर चेन्नई, कोणार्क का मंदिर मंदिर पुरी, जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू, हर मंदिर पटना, पत्थर की मस्जिद पटना, पत्थर की मस्जिद बच्चे जम्मू कश्मीर में भी है, अभी चर्चा करेंगे। जामा मस्जिद आगरा, मोती मस्जिद आगरा फोर्ट, जामा मस्जिद दिल्ली में भी है, मोती मस्जिद दिल्ली फोर्ट, चरारे शरीफ श्रीनगर। बच्चे यहाँ आपने एक नज़र में देख लिया। अब हम इसको इम्पोर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं जो हमारे कम से कम याद होने चाहिए, अगर सब भी हम याद नहीं कर सकते तो याद करते हुए चलेंगे। मैं आपको याद कराने का पूरा प्रयास करूंगा। सबसे पहले मस्जिद बहुत पूछी जाती हैं बच्चे। जामा मस्जिद को देखेंगे, एक जामा मस्जिद ये है और एक जामा मस्जिद ये है। अब तुमने जामा मस्जिद तो देख लिया, दो जामा मस्जिद आप कैसे पूछेगा? ये पूछेगा आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया? आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण पूछेगा बच्चे शाहजहां। यहाँ आपसे पूछेगा दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया?
आप कहेंगे उसका भी शाहजहां। एक बात निकल कर आती है, अगर जामा मस्जिद का निर्माण पूछेगा तो हम कहेंगे किसके द्वारा किया गया? आप कहेंगे शाहजहां के द्वारा। क्लियर है? जामा मस्जिद एक कहाँ है? आगरा में, एक कहाँ बच्चे? दिल्ली में। पर दोनों का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? शाहजहां के। एक बात दिमाग में बैठा लेंगे, जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? शाहजहां के। क्लियर? अब बच्चे इसको देखेंगे, मोती मस्जिद, ठीक है, मोती मस्जिद, एक मोती मस्जिद ये है बच्चे, मोती मस्जिद ये है। बहुत कंफ्यूज करते हैं ये क्वेश्चन और बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जामा मस्जिद क्लियर रहेगा, बस ये पूछा है जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया, बस ये आपसे पूछा जाता है। तो जामा मस्जिद कोई सी भी हो, दिल्ली वाली हो या आगरा वाली, दोनों का निर्माण शाहजहां के द्वारा किया गया है। बट मोती मस्जिद में ऐसा नहीं है बच्चे, बच्चे मोती मस्जिद आगरा में जो है उसका निर्माण तो किसके द्वारा किया गया? शाहजहां के द्वारा। बट मोती मस्जिद जो बच्चे दिल्ली में है उसका निर्माण औरंगजेब द्वारा किया गया है। क्या निकल के आती है बात, जो भी आगरा में चीज होंगी वो बच्चे, जैसे जामा मस्जिद आगरा की या मोती मस्जिद आगरा की, उसका निर्माण किसके द्वारा किया गया? शाहजहां के द्वारा, ठीक है। जामा मस्जिद दिल्ली की हो या बच्चे आगरा की हो, वो किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा। ये चीज़ें आपको क्लियर रखनी है, बहुत कंफ्यूज करती हैं जब एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो इतनी बात क्लियर इंपॉर्टेंट है, ये आपके याद होने चाहिए, ये चारों आपके याद होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे दिलवाड़ा का जैन मंदिर वेरी इंपॉर्टेंट है, जगन्नाथ मंदिर और कोणार्क का मंदिर और कांचीपुरम का मंदिर, ठीक है, इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कांचीपुरम का मंदिर चेन्नई, कोणार्क मंदिर पुरी, पुरी उड़ीसा देगा ऑप्शन में, जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा में, दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू, ठीक है। इसके बाद बच्चे आपको चार मीनार तो हर किसी बच्चे को पता होता है हैदराबाद में, और इनका निर्माण करता इधर दे रखे हैं बच्चे, ये भी आप याद रखना, ठीक है। निर्माणकर्ता जो भी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ वो आपके याद होने चाहिए। इसके बाद राष्ट्रपति भवन आप जानते हैं Delhi, Jim Corbett very important है, Gateway of India very very important है, साबरमती आश्रम वेरी इंपॉर्टेंट है, शांति निकेतन और आनंद भवन, ये बच्चे इधर साइड के जितने भी हैं इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। इधर साइड के जंतर मंतर वेरी इंपॉर्टेंट है, दिल्ली में है। दिल्ली वाला जो है बच्चे जंतर मंतर एक और है जो जयपुर में है, बट आपको दोनों याद रखने हैं। दिल्ली वाला जो है इसका निर्माण किसने कराया था और जयपुर वाला जो है उसका निर्माण किसने कराया था। जंतर मंतर बच्चे कहाँ है? दिल्ली में। निर्माण विवेकानंद रॉक तमिलनाडु, बेलूर मठ, आनंद भवन, शांति निकेतन। इधर साइड बच्चे जितने भी हैं इस वाले पेज पर वो आपके टोटल याद होने चाहिए, बहुत अच्छे हैं, इंपॉर्टेंट हैं, यहीं से क्वेश्चन बार बार बन जाता है। इसके बाद बच्चे ऊपर देखेंगे क्या चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है।
सब सफदरजंग का मकबरा याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। बीबी का मकबरा इंपॉर्टेंट है, विलियम फोर्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोटा इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा याद होना चाहिए, लखनऊ में है। दीवाने खास, शीश महल, चीनी का रोजा, बच्चे आराम से याद रख सकते हैं, आगरा में है ये सब। इसके बाद निशांत बाग, ताजमहल तो हर बच्चे को पता होता है, ठीक है। अकबर का मकबरा वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। और बच्चे फतेहपुर सीकरी इंपॉर्टेंट है, शेर शाह का मकबरा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और बच्चे आपको याद रखना शालीमार बाग, हुमायूं का मकबरा याद रखना है। लाल किला हर बच्चे को पता होता है, हवा महल भी ज़्यादातर बच्चों को पता होता है। जंतर मंतर मैंने अभी बताया था। दरगाह अजमेर शरीफ ये भी इसके नाम में ही छिपा है। हिलती मीनारें इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बच्चे देखेंगे हौज खास, ढाई दिन का झोंपड़ा, कुतुब मीनार, विजय स्तंभ इंपॉर्टेंट है बच्चे। इसके बाद एलिफेंटा की गुफाएं, अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कम से कम ये तो आपके याद होने ही चाहिए, आराम से आप याद रख सकते हैं बच्चे, इतना मुश्किल नहीं है। चीज़ों को अगर आप याद करेंगे, रिकॉल करेंगे दोबारा से तो चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है, आराम से याद कर सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर किया करो। इसके बाद बच्चे नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा, पर्यटन स्थल से क्वेश्चन बन जाता है, बनेगा तो इससे बाहर नहीं जाएगा। इसके बाद बच्चे हम देखेंगे भारत के प्रमुख sodh sansthan, ठीक है, भारत के प्रमुख sodh sansthan। सबसे पहले है राष्ट्रीय वनस्पति sodh sansthan लखनऊ, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, केंद्रीय आलू sodh sansthan वेरी इंपॉर्टेंट है शिमला, केंद्रीय औषधि sodh sansthan इंपॉर्टेंट है लखनऊ, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी sodh sansthan मैसूर, केंद्रीय आम sodh sansthan लखनऊ, केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी sodh sansthan कोलकाता, केंद्रीय नारियल sodh sansthan कासरगोड केरल, राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान sodh sansthan पणजी, केंद्रीय तंबाकू sodh sansthan राजमुंद्री आंध्र प्रदेश, भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर, केंद्रीय चावल sodh sansthan कटक उड़ीसा, भारतीय लहा या लाख अनुसंधान संस्थान रांची, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान वेरी इंपॉर्टेंट है कोयम्बटूर, औषधि विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान इंपोर्टेंट है नई दिल्ली, भारतीय मौसम वेधशाला पुणे, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र इंपोर्टेंट है ट्राम्बे, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान इंपोर्टेंट है देहरादून, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान इंपोर्टेंट है करनाल, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान इंपोर्टेंट है नई दिल्ली, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र इंपोर्टेंट है तिरुवनंतपुरम, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जलगोड़ा, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई, केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र धनबाद, कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान रुड़की, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गांधीनगर, भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान बंगलुरु, केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान नई दिल्ली, केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कोलकाता, भारतीय रासायनिक जैव जैविक संस्थान कोलकाता। बच्चे ये आसान है, इंपॉर्टेंट है, आराम से याद रख सकते हो, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट बोला है कम से कम वो तो आपके याद होने ही चाहिए। इसके बाद बच्चे देखेंगे भारतीय सुरक्षा बल एवं उनकी स्थापना। बच्चे इनकी स्थापना पूछ लेता है, जैसे सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई, या इनका मुख्यालय, मुख्यालय तो सब बच्चों के लगभग याद ही होता है, बट स्थापना याद नहीं होती। कई बार देखा गया है एग्जाम में वो स्थापना पूछ लेता है, तो वो भी हमें पता होना चाहिए। सीआरपीएफ की स्थापना, सीआरपीएफ की स्थापना आप कहेंगे सर उन्नीस सौ उनतालीस। सीआरपीएफ की फुल फॉर्म ही आपसे पूछ सकता है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स या केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, हिंदी में पूछेगा तो, ठीक है। होम गार्ड्स की स्थापना उन्नीस सौ बासठ, असम राइफल उन्नीस सौ पैंतीस, सीमा सुरक्षा बल BSF border security force BSF की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ, एनसीसी राष्ट्रीय कैडेट कोर उन्नीस सौ अड़तालीस, सीआईएसएफ की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड उन्नीस सौ चौरासी, भारत तिब्बत सीमा पुलिस उन्नीस सौ बासठ, प्रादेशिक सेना उन्नीस सौ उनचास, तटरक्षक बल उन्नीस सौ अठहत्तर। तो बच्चे आपके इतने कम से कम ये आपकी स्थापना पता होनी चाहिए, कौन से सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इनसे बाहर अगर सुरक्षा बल की स्थापना पूछा जाएगा तो इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। आगे देखेंगे बच्चे, प्रमुख वचन एवं नारे, प्रमुख वचन एवं नारे। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, करो या मरो महात्मा गांधी, जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान भारतेंदु हरिश्चंद्र, वेदों की ओर लौटो इंपोर्टेंट है दयानंद सरस्वती, आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू, भारत छोड़ो महात्मा गांधी, मारो फिरंगी मंगल पांडे। बच्चे याद आपके लगभग याद होंगे, बट एक बार आप रिवाइज करोगे चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। कभी कभी जब हम प्रैक्टिस में नहीं होते वो हमसे पूछ लेता आराम हराम है और ऑप्शन में महात्मा गांधी दिया होता हम उसको लगा के आ जाते हैं। ये कम प्रैक्टिस की वजह से होता है, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए आराम हराम है वो जवाहरलाल नेहरू का नारा है। बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते तो महात्मा गांधी भी ऑप्शन में दिया होता है उसको ठोक कर आ जाते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे, साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह, जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, कर मत दो सरदार वल्लभ भाई पटेल, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण, विजय विश्व तिरंगा प्यारा श्याम लाल गुप्ता, वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, हे राम महात्मा गांधी, जनगणमन रविन्द्रनाथ टैगोर, स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक, सरफरोशी की तमन्ना राम प्रसाद बिस्मिल, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा मोहम्मद इकबाल, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस, साइमन कमीशन वापस जाओ लाल लाजपत राय, देश की पूजा ही राम की पूजा है मदन लाल ढींगरा, देश बचाओ देश बनाओ PV Narasimha Rao, who lives if India dies Jawaharlal Nehru, दास्ता के हलवे से आज़ादी के सूखे चने कहीं अच्छे हैं सुभाष चंद्र बोस, मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के कफन की कील साबित हो गई, किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने बच्चे, ठीक है। आपको एक नारा बताना है, सत्यमेव जयते का नारा किसने दिया था, ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे बच्चे, प्रमुख वाद्य यंत्र एवं उनके वादक, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बार बार क्वेश्चन बनता है और बच्चे गलत करके आते हैं, तो बस इंपॉर्टेंट बताऊंगा मैं आपको, फालतू चीज याद नहीं रखनी है। सबसे पहले बच्चे सितार वादक, ठीक है, सितार वादक पंडित रविशंकर सितार वादक, ठीक है।
विलायत खां। केवल दो याद रखने सितार वादक के, केवल दो याद रखने, पंडित रविशंकर और विलायत खां। बार बार रिपीट करेंगे रोज, चाहे एक वादक याद करो पर अच्छे से याद करो जो तुम्हारे याद रह जाए। एक ही दिन कोशिश मत करो कि एक ही दिन में सारे याद कर लूं। आज आपने दिमाग में रखना है कि सितार वादक याद करूंगा आज केवल, क्योंकि अगर एग्जाम में आपके टाइम है तो आप देख सकते हैं काफ़ी टाइम एग्जाम में अगर आपके है तो आप उसी तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं। चीज़ों को आसानी से याद करने का यही तरीका, धीरे धीरे याद करो पर रेगुलर करो, ठीक है। सितार वादक पंडित रविशंकर, सितार वादक विलायत खां, क्लियर। ये इतना पूछा नहीं जाता, इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। पखावज भी इतना नहीं पूछा जाता, पखावज इतना नहीं पूछा जाता, याद रखने को रख सकते हैं उस्ताद रहमान खां, गोपाल दास, ठीक है। बांसुरी वादक इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले सितार याद होनी चाहिए, उसके बाद अगर आपको याद करना बांसुरी वादक। हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष, ये दो तो इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी, ये तो याद होने चाहिए, चाहे कुछ हो नहीं हो, ये दोनों जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। और चाहो तो इनको भी याद रख सकते हैं, बट मैं आपसे कहूँगा कम से कम ये दो तो याद ही रखना आप, हरिप्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष, क्लियर। और यहाँ पे पंडित रविशंकर और विलायत खां। इसके बाद शहनाई वादक में आ जाते हैं बिस्मिल्लाह खां, अली अहमद, ठीक है, दो तो कम से कम याद इसके भी रखने। तबला वादक में आ जाते हैं जाकिर हुसैन इंपॉर्टेंट है, किशन महाराज इंपॉर्टेंट है, फैयाज खां इंपॉर्टेंट है, ये तीन वेरी इंपॉर्टेंट है, कम से कम याद रखने हैं। सरोद वादक में very important Amjad Ali Khan, Amjad Ali Khan very very important है, याद रखना है, ठीक है। याद इसको रख सकते हैं। अली अकबर खां अगर आप याद रख सकते हैं तो याद कर लेना, वरना अमजद अली खां आपके जरूर याद होना चाहिए। उसके बाद वायलिन वादक इतना पूछा नहीं जाता, फिर भी बच्चे आप याद रख लेंगे, एक नाम ये और एक नाम ये, दो नाम तो आपको याद रखने हैं, ठीक है। सारंगी भी इतना नहीं पूछा जाता। संतूर वादक आपको पता होना चाहिए, शिव कुमार शर्मा, ठीक है, संतूर वादक पता होना चाहिए। और नीचे के इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आपसे नहीं पूछा जाता। तो इतने आप याद कर सकते हैं। आज टारगेट बनाइए कि आज मैं इतने आराम से याद कर लोगे, अगर आप आराम से धीरे धीरे ही पढ़ोगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी। क्लियर है बच्चे? तो आज आप जैसे आपको ये याद रखना है कि आज मुझे प्रमुख वादक याद रखने हैं, तो बच्चे एक पेपर पर लिखिए। पेपर पर लिखने के बाद जितने मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं, सितार के जो दो नाम बताए हैं दोनों लिख लेंगे। उसके बाद बच्चे बांसुरी के, उसके बाद शहनाई, तबला और सरोद और बच्चे वायलिन लिखना चाहते हैं इसको और संतूर को, ठीक है। ये लिख लेंगे पेपर पे, जहाँ भी आप कहीं रास्ते में जा रहे हैं, दोस्त के पास खड़े हैं, एक बार पेपर देखेंगे, चीज़ें बार बार देखेंगे दिन में चार से पाँच बार इनको, तो आराम से याद हो जाएंगे। ये इंपॉर्टेंट है, बार बार आते ही हैं। तो हमें चीज़ें इस तरीके से याद रखनी है। और जो मैं क्लास देता हूँ कोशिश किया करो उसी दिन उसको स्टैटिक वाली क्लास को उसी दिन कंप्लीट कर लिया करो, ठीक है बच्चे। तो आज के लिए इतना ही था। अगर आपकी कोई भी क्वेरी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।